हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Neelam food Masti में। कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम शेयर करने वाले हैं कमाल के kitchentips. ये kitchentips आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत ही काम आने वाले हैं। तो चलिए फटाफट शुरू कर लेते हैं आज का पहला टिप। पहला टिप है जार को लेकर। जब अचार ख़त्म हो जाता है तब हम जार धुलते हैं, लेकिन उसमें आम के अचार की खुशबू रह जाती है। जो कितना भी हम जार को धुलें और सुखाएं लेकिन स्मेल जाती नहीं। तो हमें क्या करना है, एक प्लेट में दो तीन तेज पत्ता लेना है, तोड़ के डाल देना है, थोड़ी सी हींग डालना है और वन पिंच हमें देसी घी लेना है। इन सारी चीज़ों को हमें एक माचिस की सहायता से इसे जला लेना है। सच मानिएगा, जो आम के अचार की स्मेल होती है जो वो बिल्कुल भी नहीं आएगी आएगी। तो हमें क्या करना है, इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से जला लेना है। तो चलिए इसको जला लेते हैं, फिर हम आपको बताते हैं। कमाल का आइडिया है, आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। आपके जितने भी जार होंगे बिल्कुल भी उसमें स्मेल नहीं आएगी। आप उसमें चाहे कोई भी चीज़ रखिए, बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। तो देखिए, हमने सारे तेज पत्ता को अच्छी तरीके से जला दिया है और जलाने के बाद इसमें जो धुआं निकलेगा उस धुएं धुएं को इसी जार के अंदर हमें कर देना है। तो चलिए, ये धुआं देखिए निकलने निकलने लगा है। जार को हमें क्या करना है, इसी धुएं के ऊपर जार को रख देना है और सारा धुआं जो होगा इस जार में आ जाएगा और आ जाने के बाद हमें तुरंत ही इस जार को बंद कर देना है। तो चलिए इसको बंद कर देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए, अच्छी तरीके से धुआं आ गया है। इससे होगा ये, जो आम की जो स्मेल होती है अचार की, वो बिल्कुल भी नहीं आएगी और आपका जो जार है वो भी क्लीन हो जाएगा और अच्छी सी खुशबू आएगी। तो ये टिप आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। तो चलिए अगला टिप बताते हैं तवे को लेकर। अक्सर जब तवा जल जाता है, काला हो जाता है, उसे छुटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन आज हम चुटकियों में इस तवे को साफ़ करने वाले हैं। तो लेना है थोड़ा सा कोलगेट, यूज़ किया हुआ नींबू और इसे अच्छी तरीके से रफ कर देना है। हल्के हाथों से इसे हमें रफ करना है, चारों तरीके तरफ हमें इस लिक्विड को लगा देना है। तो देखिए, चारों तरफ हमने इस लिक्विड को लगा दिया है। सच मानिएगा, आपका तम, तवा एकदम साफ हो जाएगा, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी। चुटकियों, मिनटों, घंटों का काम अब मिनटों में होने वाला है। तो देखिए, हमने तवे में लगा दिया है और इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे।
तो चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, पाँच मिनट के बाद इसे थोड़ा सा और रफ करना है, जिससे कि जो गंदगी फूली हुई है वो अच्छे से, अच्छी तरीके से छूट जाए। तो देखिए अच्छी तरीके से हमने चारों तरफ घुमाते हुए नींबू नींबू को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम लेंगे पानी और पानी से इसे अच्छी तरीके से धुल देना है। आप देखेंगे कि आपका तवा एकदम साफ़ हो गया है, घंटों का काम मिनटों में हो गया है और एकदम क्लीन हो गया, कोई भी जम्स वगैरह भी नहीं रहेंगे और आपका तवा भी एकदम साफ़ हो गया है और कोई मेहनत भी नहीं लगी है। तो ये टिप आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। अगर यूज़फुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगला टिप है चूड़ियों को लेकर। अक्सर जो चूड़ी केस होता है वो भर जाता है, ज़्यादा चूड़ी होती है तो इनको कहाँ रखें। तो आज हम आपको कमाल का आइडिया बताने वाले हैं। जो हैंगर होते हैं साड़ी टांगने वाले, अगर हैंगर आपका टूट जाए तो आप उसको फेंकिएगा नहीं, इस तरह से आप प्लास की मदद से इसका हुक जैसा आप बना लीजिएगा, जिससे कि ये हैंगर अच्छे से फंस सके। तो आप अब आप इस हैंगर को यूज़ कर सकते हैं चूड़ियों में। तो हमें क्या करना है, इसी हैंगर में सारी चूड़ियों को डाल देना है। तो इस हैंगर में लगभग चार से पाँच दर्जन चूड़ी आराम से आ जाएँगे और जो आपका चूड़ी केस भरा हुआ है वो भी आपका नहीं, अब उसमें रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बस इस हैंगर को ही आप चूड़ी केस बना सकते हैं। तो देखिए कमाल का आइडिया है, आपका जो हैंगर है वो भी यूज़ हो गया और हमारी चूड़ी भी अच्छी तरीके से सेफ हो गई। तो ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस इस हैंगर को आप कहीं भी टांग सकते हैं, चाहे आप चाहें तो अलमीरा में भी इसे टांग सकते हैं। तो ये टिप आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। यूज़फुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं अगला टिप। तो हमारा अगला टिप है रोटी को लेकर। अक्सर ऐसा होता है कि जो बरसात के दिन होते हैं तो चींटियाँ रोटी में बहुत ज़्यादा आ जाती हैं, जिनसे बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आज हम आपको कमाल का टिप बताएंगे। तो हमारा जो कैसरोल है इसमें हमने रोटी रख दी है और लेकिन चींटियाँ इसी, इस कैसरोल के अंदर भी आ जाती हैं। तो आज हम आपको कमाल का टिप बताने वाले हैं। हमें लेना है वाइट विनेगर और एक लेना है कॉटन और इसे अच्छी तरीके से विनेगर में डिप कर लेना है। और जहाँ पर हम कैसरोल रखते हैं उसके चारों तरफ हमें एक घेरा बना देना है।
घेरा बना देना है। इससे होगा क्या, चींटी बिल्कुल भी इसके आसपास नज़र नहीं आएंगी और आपकी रोटी एकदम सेफ रहेंगी, एक भी चींटी पास नहीं आएंगी। आप चाहें तो सब्जी के पास भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। जो भी आपकी खाने वाली चीज़ें हैं आप उनमें इस टिप को आजमा सकते हैं। तो ये I hope ये टिप आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस तरह से सारी चीज़ों को चींटियों से बचा लीजिएगा। अगला टिप है आलू को लेकर। आज हम आलू का कमाल का टिप बताने वाले हैं। जब हम आलू छीलते हैं तो छिकले तो हम फेंक देते हैं, लेकिन आज हम छिकले का ऐसा आ, कमाल बताने वाले हैं जो आज से पहले आपने कभी नहीं सोचा होगा। तो हम आलू को छील लेंगे और छीलने के बाद इन छिकलों का यूज़ करेंगे। तो देखिए हमने छिकलों छिकल निकाल ली है आलू का और छोटे-छोटे इनके टुकड़े हमें कर लेने हैं। तो चलिए इसके हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। कमाल का इसका सोल्यूशन आपको बना के दिखाएंगे, बहुत ही कमाल का है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे छिल छिलकों को और इसमें ऐड करेंगे हम आधा चम्मच बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर हम आधा चम्मच बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे और एक चम्मच वाइट विनेगर। तो देखिए हमने एक चम्मच वाइट विनेगर डाल दिया है और इसमें ऐड करेंगे आधा ग्लास से कम पानी। तो आधा ग्लास हमने पानी डाल दिया है और इसे हमें एक मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। तो चलिए एक मिनट के लिए इसे बॉईल कर लेते हैं। अच्छी तरीके से इसे बॉईल करना है। जब तक अच्छा सा उबाल नहीं आ जाता तब तक इसे हमें बॉईल करते रहना है। तो चलिए इसे बॉईल कर लेते हैं। तो देखिए अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है हमारा केमिकल बनकर तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसको उतार लेंगे और ठंडा करेंगे। तो देखिए हमने उतार लिया है। अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच नींबू, नींबू का रस डाल देंगे। चार से पाँच बूंद हमें नींबू का रस ही डालना है और नींबू का रस डाल के इसको हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। तो देखिए हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब इस केमिकल को हमें ग्लास में छान लेना है। तो चलिए ग्लास में छान लेते हैं और इसका यूज़ कैसे करेंगे वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों। तो देखिए केमिकल हमारा बनकर तैयार है। एक हमको शीशी लेनी है या बोतल जिसको बोल सकते हैं लेनी है, उसमें हमें इसमें इसको रख लेना है और ऊपर से लगा देना है ढक्कन। ये छेद वाला ढक्कन है, आप चाहें तो स्प्रे वाला भी बोतल ले सकती हैं। तो चलिए अब इसका यूज़ आपको बताते हैं। तो आप इस केमिकल को सिंक में, टॉयलेट में, जहाँ भी आप डालेंगे तो जितने भी छोटे कीड़े जो होते हैं वो मर जाएंगे और आपकी जो सिंक है और टॉयलेट है एकदम क्लीन रहेगी और किसी भी प्रकार की स्मेल नहीं आएगी, एक अच्छी सी खुशबू आएगी और एकदम क्लीन रहेगी आपकी टॉयलेट और सिंक बेस वॉशिंग जो भी आपके यहाँ हो उसमें आप डाल सकते हैं और इसको सेव कर सकते हैं। तो I hope आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट में अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते।